इलाबाद हाई कोट में जजों के पद कुल 160 हैं जिनमें से 66 पद ऐसे हैं जो खाली पड़े हुए हैं इसी वज़े से कोट में जो पेंडिंग केस हैं उनका बहुत जो है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और इसी को लेकर के बार एसोशेशन के अध्यक्ष ने चीफ जिस्टिस को एक पत्र भी लिखा है जिसमें रिक्त पदों को भरने की मांग की गई है आपको बता दें जिस तरीके से 15 से 20 साल के जो पुराने केसिस हैं उनकी सुनवाई का नंबर ही नहीं आ रहा है वर्तमान में इलाबाद हाई कोट पर 10,37,328 केस ऐसे हैं जो पेंडिंग है अकेले इलाबाद हाई कोट की लखनो बेंच में 2,28,074 केस पेंडिंग है दरसल इलाबाद हाइकौर्ट में जजों की कुल 16 पद हैं जिनमें से 63 पद खाली चल रहे हैं केवल 93 पदों पर ही जज काम कर रहे हैं जजों की कमी के चलते 15 से 20 साल पुराने जो केस हैं उनमें सुन्वाई का वक्त ही नहीं मिल पा रहा है और जो fresh case आ रहे हैं उनमें दो महीने या तीन महीने में वो लिस्ट हो रहे हैं। इलाबाद हाई कोट में रिक्त पदों पर जजो की भरती की मांग की है। इलाबाद में भी जिसके चलते कहीं न कहीं दिक्कतों का सामना वकीलों को भी और जिनके case चलना है उनको करना पड़ रहा है। को भरा जाये ताकि जादा से जादा सुनवाई हो और लोगों को न्याय मिल सके। कुछ ऐसे case हैं जिनमें केवल फैसला आना है लेकिन pending caseों के चलते कहीं न कहीं उनकी डेटे नहीं लग पा रही है। के चलते लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और दस लाख से जादा case इलाबाद हाई कोट में pending चल रहे हैं। कैमरा परसन विरेंद्र के साथ पुनीत मोहन आर नाइन न्यूज लखनौ।